अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार से dawat special dum ke keema की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसको बनाना बेहद आसान है और ये बहुत क्विक सी रेसिपी है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको बनाने में और बहुत जल्दी भी बन के तैयार हो जाती है ये। इसको आप दावतों में बना के सर्व कर सकते हैं, डिनर्स और पार्टीज़ वगैरह में भी इसको सर्व किया जा सकता है और इसके अलावा आप चाहें तो इसको पिकनिक्स वगैरह पे भी बना के लेके जा सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। इससे आने वाली मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो चलिए आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इधर मैंने लिया है बीफ का कीमा, लिया है एक किलो के बराबर, बारीक मशीन का कीमा है ये। और इसके अंदर हम ऐड कर देंगे जज़ा फूड का ginger garlic paste two tablespoon के बराबर। और फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी जज़ा फूड का जायकेदार dum ka keema मसाला। तो ये पैकेट मैं पूरा इसके अंदर ऐड कर दूँगी। इसके अंदर आपको कोई मिर्च मसाला ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, इस पैकेट के अंदर सारे मसाले ऐड हुए हुए हैं। तो आपने बस ये पैकेट ऐड कर देना है इसके अंदर। और फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे raw papaya paste one tablespoon के बराबर। ये ऐड करने के बाद मैं इसके अंदर ऐड करूँगी दही एक कप के बराबर। दही ऐड करने के बाद इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसको मैं रख दूंगी दो घंटे के लिए कवर करके, काउंटर पे ही छोड़ दीजिएगा। और अगर आप ज़्यादा देर के लिए रखना चाहते हैं, जैसे कि ओवरनाइट रखना चाहते हैं, तो आप इसको फ्रिज में रख दीजिएगा, अगर आप इसको ओवरनाइट रखना चाहते हैं तो। तो बस इसको मैं कवर करके रख दूंगी दो घंटे के लिए। अब आप लोग जज़ा फूड के प्रोडक्ट इजीली परचेज़ कर सकते हैं इनके ऐप के थ्रू, जो कि अवेलेबल है प्ले स्टोर पे और iOS store पे भी। तो जाइए इनके ऐप को इंस्टॉल कीजिए और आप घर बैठे परचेजिंग कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। इसके अलावा आपको इनके स्टोर पे से मिल जाएगा टेन परसेंट डिस्काउंट, लेकिन मेरा कोड ऐड करने पे तो आपने करना क्या है, जो भी चीज़ें आपने परचेज़ करनी है ऐड टू कार्ट कीजिएगा और जहाँ पे ग्रैंड टोटल लिखा है उसी के नीचे आपने मेरा कोड लिख देना है। तो मेरा कोड है Maria वन ज़ीरो, वो ऐड करने पे आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो दो घंटे हो चुके हैं, इसको हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए इसको आपने एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इसको पकाने के लिए मैंने एक कढ़ाई ले ली है, उसके अंदर ऐड कर दिया है आधा कप ऑयल। इसके अंदर ऐड करूँगी मैं एक अदद प्याज स्लाइस की हुई बड़े साइज़ की, और इसको हमने हल्का सा फ्राई करना है। एक मिनट तक ही फ्राई करूँगी, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, प्याज का कलर चेंज नहीं करना है इसके अंदर।
तो देखिए जब एक मिनट हो जाएगा इसको फ्राई होते हुए, फिर इसके अंदर हम कीमा ऐड कर देंगे जो हमने मैरिनेट करके रखा था। तो सारा कीमा ऐड करने के बाद एक बार इसको हल्के से हमने मिक्स कर लेना है। इसको मिक्स कर लीजिए और उसके बाद इसको मैं कवर करके पकने के लिए छोड़ दूंगी दस मिनट के लिए। तो ये देखिए बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है ये। और अब इसके बाद इसको मैं कवर कर दूंगी दस मिनट के लिए, इसको पकने के लिए छोड़ देंगे हाई फ्लेम पे। और दस मिनट बाद इसको हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से पानी छोड़ चुका होगा, क्योंकि इसके अंदर हमने दही डाला था तो ये दही का पानी है और एक्स्ट्रा पानी इसके अंदर जाएगा नहीं। dum ka keema है, इसके अंदर पानी वगैरह एक्स्ट्रा नहीं ऐड करेंगे, ये दही के पानी में ही गल जाएगा। तो बस इसको आपने दोबारा से मिक्स करना है और फिर इसको आपने मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देना है दस से पंद्रह मिनट के लिए। तो देखिए पानी इसका अच्छे से ड्राई हो गया है और ऑयल भी जो है वो ऊपर आ गया है। तो आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर इसके बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी हरी मिर्चें। तो इधर मैं ऐड कर रही हूँ टू टेबल स्पून के बराबर, आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। थोड़ी सी अदरक ऐड कर देंगे जूलियन कटी हुई और थोड़ा सा हरा धनिया, तो ये इसके अंदर ऐड करेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। वैसे तो ये कीमा बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है, बस मैरिनेशन में ही टाइम लगता है क्योंकि पकने में इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ट्वेंटी मिनट्स के अंदर पक के तैयार हो जाता है ये। तो देखिए इसको मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसको हमने स्मोक दे लेना है। तो यहाँ पे मैंने एक फॉइल का पीस रख दिया है, कोयला रखेंगे, थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे और इसको कवर करके छोड़ देंगे और बस उसके बाद दस मिनट बाद ये रेडी हो जाएगा सर्व करने के लिए। तो देखिए मज़ेदार सा dum ka keema रेडी है। इसको आप लोग नान के साथ सर्व कर सकते हैं, पराठों के साथ सर्व कर सकते हैं, पूरी पराठे के साथ भी बहुत मज़ेदार लगता है ये कीमा। तो ये देखिए इसको मैंने क्रिस्पी पराठों के साथ सर्व किया था, इसके साथ बहुत मज़ेदार लगता है ये कीमा। और ये पराठे इजीली मार्केट से मिल जाते हैं, बहुत कॉमन है ये। तो बस आपने इसको निकाल लेना है डिश के अंदर। ऊपर से आप इसको गार्निश ज़रूर कीजिएगा हरी मिर्चों के साथ, अदरक के साथ और हरे धनिए के साथ। तो थोड़ा थोड़ा सा आपने ऐड कर देना है और प्याज के रिंग्स रख दीजिएगा इसके साथ, वो बहुत अच्छे लगते हैं इसके साथ। और ये बहुत सिंपल सी रेसिपी है, बहुत जल्दी बनने वाली रेसिपी है, लेकिन बनती बहुत मज़ेदार है। आप लोग इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा मुझे। सो व्यूअर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर किया करें, शेयर भी ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ। तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।